लोगसबा चुनाओं का नतीज़ा ना सर्फ बीचपी की चुंता बढ़ाने वाला है बलकि इंडिकर्ट बंधन के लिए भी खत्रे की ये घंटी है लोगसबा चुनाओं में भले ही इंडिकर्ट बंधन के सीटे बढ़ गई लेकिन 50 विधान सबा श्रेत्र में एंडिये आगे रहा 6 महीने के बीचपी राज में भी सरकार बनाने का दावा कर रही है वहीं जैवम का कहना है कि लोगसबा और विधान सबा के मुद्दे अलग-अलग होते हैं को बाच सीटों पर काम्याबी मिली लेकिन लोगसबा चुनाव का ये नतीजा दोनों गड़ बंधन के लिए कहीं न कहीं चिंता बढ़ाने वाला है क्योंकि इसे साल के आखरी में विधान सबा चुनाव होना है एंडिये ने भले ही लोगसबा की 9 सीटे जीते हैं लेकिन 50 विधान सबा शेत्र में एंडिये को बढ़त मिली है जबकि इंडिये गड़ बंधन सिर्फ 29 विधान सबा शेत्रों में आगे रही हाला कि अनुसूचित जनजाती के लिए आरक्षत सभी 5 लोगसबा शेत्र में बीजेपी को हार का सामना करना पड़ा नेकिन अनुसूचित जनजाती के लिए आरक्षत 5 विधान सबा शेत्र में बीजेपी को बढ़त मिली कि पुड़ा सफ़ता तो नहीं देए लेकिन हमें कम भी नहीं कि अगर आपको रहा है कि मौस्तित गड़वन देती है और पच्छास विधाम सब्सक्राइब कि अधिया है सीटे हमारी है और कभी-कभी परिस्तितियां ऐसी होती है कभी न कभी सार जारकंड के सारे सीटों को हम जीते हैं तो कभी कभी हाथी पर पाओ कभी पर हाथी ऐसा होता है कोई घबडानी की जुरुत नहीं है लेकिन आप एक बात देखे कि पचास सीटे हमने जीती हैं विधान सबा की और आपको विश्वास दिलाते हैं कि पचास की पचास 51 होगा उन्चास नहीं होग 47 विधान सबाश शेत्र में बीजेपी को बढ़त 3 में आजसू आगे 15 विधान सबाश शेत्र में कॉंग्रेस 14 में जेमेम को मिली बढ़त 5 लोग सभा के सभी 35 विधान सबाश शेत्र में एंडिये आगे धनबाद, कोडर्मा, पलामो के सभी विधान सबाश शेत्र में अंग्रेस आगे राजमहल लोगसभा की सभी विधानसभा शेत्र में जेमेम को बढ़त स्टी के लिए आरक्षित सिर्फ पांच सीटों पर इंडिये को बढ़त जामा दुमका घाडशिला पोटका और सराई के ला में बीजेपी आगे स्टी के लिए आरक्षित 23 विधानसभा सीट पर इंडिये कड़ बंधन को बढ़त सीट इस धारकर्ण में जले जातियों के लिए है उसमें बेहतर होगा साथ मंत्री अपने शेत्र में इंडिये गड़ बंधन के उमिद्वार को नहीं दिला पाए बढ़त बसंत सोरेन, मिथिलेश, ठाकूर, सत्यानंद, भोक्ता, बेवी देवी के शेत्र में इंडिये आगे बादल पत्रलेख और बन्ना गुपता के शेत्र में भी बीजेपी को बढ़त बसंत सोरेन की सीट दुमका में सीता सोरेन को मिली बढ़त प्रदी प्यादव और विनोद सिंग अपनी अपनी सीट पर भी पिछड़े यानि एंडिये जहां स्टी सीटों पर पिछला वहीं आदिवासी को छोड़कर बाकी सीटों पर इंडि गटबंदन को जनता का आशिरवाद नहीं मिला ऐसे में ये नतीजा विधान सभा चुनाव में इंडि गटबंदन की चिंता बढ़ाने वाला है अलाकि जेमेम ने कहा है कि लोगसभा और विधान सभा चुनाव के मुद्दे अलग-अलग होते हैं विधान सभा का चुनाव होगा तो उस समय स्थितिया बदल जाएंगे और हमको लगता है कि पूरी तरस पूर्ण आशिरवाद के साथ अपने जो काम हम लोगों ने भी तटकिये हैं चे महीने के भीतर जारकंड में विधान सभा चुनाव होने हैं ऐसे में बीजेपी की चुनावती जहां आदिवासियों का समर्थन पाने की है वें इंडी गडबंदन के सामने चुनावती रिजर्व सीटों के अलावा दूसरे सीटों पर भी जनाधार पढ़ाने की है न्यूज 11 भारत के लिए राजिस राकेश और राजेश कुमार के साथ प्यूरो रिपॉर्ट सच है तो दिखेगा